वरीदाबाद के बल्लवगड में केंद्रिय राज्यमंत्री कृष्ण निपाल गुरुजर और कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा ने केंद्रिय राज्यमंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार ने देश में मुफ्त वैक्सिनेशन के लिए 35,000 करोड रुपे का प्रावधान रखा है वहीं अब तक देश में 62 करोड लोगों को वैक्सिनेट किया चुका है जो की सरकार के एक बहुत बड़ी उपलब्दी है जी वैक्सिन लगी है बहुत अच्छा मैसर्श हो रहा है और यह हमारी जो एक बिमारी चल लिए करोना काल की इससे हमें साहिता और मदद भी मिल लिए काफी मुझे पहले भी डोज लगी है और आज भी लगी है बापी कोई प्रेशानी नहीं हुए आज हमारे वाड का ये पंदरवा कैम्प है इससे पहले भी हम चौदा कैम्प लगा चुके हैं और आज मुख्यातिती के रूप में इस कैम्प में जो त्रिका कलोनी में आज आयोजिन किया गया है उसमें कृशन पाल गुजर जी केंद्रे मंतरी भारस सरकार और हमारे बल् सभी आज इसमें हिस्सा ले रहे हैं और आज सभी एज गुरूप चाहरा फिलस हो पैंतालिस फिलस हो सभी को फश्ट और सेकंड डोस आज सभी दिया जा रहा है तेल गती से वैक्षिनेशन का कारिक्रम आज भारत में चल रहा है बासर्ट वोड से अधिक लोगों को अब तक वैक्षिनेशन हो चुका है दुनिया की एक बड़ा छे आबादी हिंदुस्तान में रहती है लेकिन जिस तरह से मोधी सरकार ने वैक्षिनेशन की विवस्ता की है और वैक्षिनेशन गती पर दिन पर दिन गती पकड़ रहा है इसमें नाम गॉट्टर टीसी की जवाल है, इसमों बल्लब बड़ू, हमारे यहां पे एक्सिशन केम्प लगाया है, गॉर्मेंट प्रामिल स्कूल तिर्फा कलोनी में लगाया गिया, इसमें 18 प्लस और 45 प्लस की फर्स और सेकेंड डोस बहुं लगाया जा रही है, इसमें कम इसमें कम विर्फो तो आप दो जिसका आमारा, याप